प्यारे दोस्तो आज हम आपके लिए वसीकरन की एक डियल विधी सच्चा वसीकरन विधी आज हम आपको के लिए लेकर आए हैं यदि आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं और वहस्त्रिप्रूस आपसे प्यार नहीं करता या नहीं करती और आप चाहते हैं उसको अपने करीब लाना या फिर कोई व्यक्ति आप से रूट करके आप से कहीं दूर चला गया है या चली गई है और आप चाहते हैं उसको अपने करीब लाना तो आज हम आपके लिए महबत में जीत हासिल करने का प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पाउरफुल और एक महा सकती साली विधी महा सकती साली टोटका आज हम आपको बताएंगे जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधी को आप कर देते हैं तो पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी महबत में बेचैन कर सकते हैं अपनी महबत में उसको तड़पा सकते हैं अपने प्यार में उसको पागल दिवाना बना सकते हैं लड़का लड़की हर समय आपी के बारे में सोचेगी हर समय आपी के बारे में बात करेगी आपी के ख्यालों में वह खोई रहेगी आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगी फिर चाहे वैस्त्रिप्रूस कोई आपका पती हो पतनी हो, गल्फ्रेंड हो, बॉइफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधी को कर सकते हैं, घर बैठे कर सकते हैं, मुफ्त में कर सकते हैं, इसको करने के लिए आपको किसी तांतरिक, किसी बाबा, किसी मौलवी, किसी पंडित के पास जाने की कोई आवे सकता नहीं आप खुद से इस विदी को कर सकते हैं घर बैठे मुफ्त में कर सकते हैं और आज करेंगे तो कल से ही आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा यह इतनी पाउरफुल विदी है कि मातर 24 गंटे बाद से ही असर दिखाना शुरू कर देती है तो आपको ऐसा नहीं सोचना है कि पता नहीं से मेरा काम होगा या नहीं होगा चलो करके ही देख लेता हूँ मैं गारंटी देता हूँ 101% आपका काम होगा जी हाँ 101% आपका काम होगा चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विदी बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से इसको करना है इसको करने के या आपको तीन लहसुन की कली ठीक है और एक वाइट प्लेन पेपर एक मारकर पैन और एक इसमें सुई की आवश्यक्ता होगी आपको क्या करना है सबसे पहले अपने प्यार का मनहिमन ध्यान करना है अपने प्यार का तसुवर करना है ठीक है प्यार का आपको साथ बार नाम प्यार का इस विदी को कर सकते हैं, ठीता से यार्ट करना कि और प्यार। आपको इसके उपर बोलना है तो आपको साथ बार कविता बोलना है और वसीकरण का ये मंतर है इस मंतर को आपको बोल देना है इसके उपर या इहाबू ठीक है बहुत ही आसान और एक पाउरफुल और सक्तिसाली मंतर है ये देख लेजिए इस तरह से आपको बोलना है या इहाबू या इहाबू या इहाबू ठीक है और जब साथ बार इसके उपर आप नाम बोल देने और इसके उपर इस मंतर को आपको कम से कम 21 बार ब बोलने के बाद इनको लहसुन की कली को इस तरह से अपने हाथ पर रखना है और या इहाबू या इहाबू बोलने के बाद इसको इस तरह से सुई को इसमें घुसा देना है तीनों लहसुन की कली को अब इसको क्या करना है वो अच्छे से समझ लीजिए इसको आपको थोड़ी सी मात्रा में आपको धही लेनी है कटोरी में धही लेनी है और उसके अंदर इसको डाल देना है ठीक है अब इसको ले जाकर के आपको कहीं बाहर जाना है चोराय पर जाए या फिर सुनसान जगे पर जाए वहाँ पर जाकर के इस कटोरी को जो आपने लिया है और लेसुन की कली को उसमें डाल करके आपको इस कटोरी को वहाँ पर रख देना है ठीक है रख करके आपको पीछे मुड़ करके बिलकुल भी नहीं देखना है और सीधा अपने घर चले आना है बस इतना सा कारिया आपको करना है और इतना कारिया करने के ब आए गाइगा